नमश्कर दोस्तों मैं मिलाक्षी अपनी आज किस वीडियो में लेकिए हैं यह इसका फ्रेंट पार्ट आगे का हिस्सा और यह इसका बैक पार्ट पीछे का हिस्सा यह जो डिजाइन है इस डिजाइन के लिए हमें आठ के मल्टीपल में फंदों की जरूरत होगी एक फंदा डिजाइन को इकुल करने के लिए और इसमें चार होंगे हमारे एच स्टिच दो दो एच स्टिच दोनों तरफ यह जो डिजाइन है यह चार स्लाई का डिजाइन है जिसमें दो स्लाई होंगी हमारी सीधी और दो स्लाई उल्टी इस डिजाइन में जो उल्टी स्लाई है वो दोनों तरफ की अस्टीक, दो आगे की तरफ वाले, और दो पीछे की तरफ वाले, चार अस्टीक हमारे वह उल्टे बोने जाएंगे, मतलब कि ये वाला फंदा सीधा, और बीच वाले फंदे, उल्टे, हमारा जो आज का डिजाइन है, वह हम डालेंगे, ये मैंने अपनी स्लाइब में 21 फंदे डाल लखे हैं और हम अपनी बुनाई के सीधा तरफ हैं पहली स्लाइब पहला फंदा बीना बुने उतारेंगे ये हमारा एज स्टिच है दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे उनको अपनी तर्फ करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे उनको पीछे करेंगे दो फंदे सीधे बुनेंगे एक दो अब ये जो दो फंदे है अगले ये दो फंदे सीधे बुनने के बाद बुने के बाद यह लटे हाथ की स्लाई से उतारेंगे नहीं। उनको सलई के उपर लपेटेंगे और ये तीनों फंदे दुबारा बुनेंगे तीन फंदे हमने एक अठे बुने और यहाँ पर हमारे पास तीन फंदे आ गए दो फंदे सीधे, एक, दो उनके अपनी तरफ किया , एक फंदा उल्टा उनको पीछे किया दो फंदे सीधे एक और ये दो अब फिर ये दो फंदों में से पिछला फंदा जो है उसको हम आगे लेके आएंगे और ये तीन फंदे इकठे बुनेंगे इस तरह से उनको स्लाई के उपर लपेटा और ये तीन फंदे दुबारा बुनेंगे ये होगे हमारे पास तीन फंदे एक दो और तीन दो फंदे सीधे एक दो उनको अपनी तरफ किया दो फंदे उल्टे एक फंदा उल्टा और लास्ट के दोनो एच स्टिच सीधे ये होगी हमारे डिजाइन की पहली स्लाई उल्टी स्लाई पहला एच स्टिच बीना बुने उतारेंगे दूसरा एच स्टिच उल्टा बुनेंगे ये फंदा पिशली बार हमने उल्टा बुना था तो इस बार ये एक फंदा जो है वो सीधा बुना जाएगा उनको अपनी तरफ करेंगे बीच वाले साथ फंदे उनको हमने उल्टा बुनना है एक दो तीन चार पांच छे और ये साथ ये फंदा पिछली बार हमने उल्टा बुनना था इसको हमने सीधा बुनना है उनको अपनी तरफ किया साथ फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच छे और ये साथ ये फंदा सीधा बुननेंगे क्योंकि पिछली बार हमने उल्टा बुना था उनको अपनी तरफ किया दो फंदे उल्टे और ये दोनो एच स्टीच है और हमारी जो उल्टी स्लाई है सारी उल्टी स्लाई जतनी भी हमने उल्टी तरफ से बुननी है वो बिल्कुल इसी तरह से बुननी जाएगी एक फंदा जिसमें से सीधा होगा एग स्टिच उल्टे और जो हमारे साथ फंदे bीच में है जिन से हम डिजाइन बना रहे हैं मेर्य पैटर्न जो है वो साथ फंदों का है बीच वाले वो वाले स्टिच उल्टे बुने जाएंगे अब आगे हम अपनी दूसरी सीधी स्लाई पे पहला edge stitch बिना बुने उतारा, दूसरा edge stitch सीधा बुना, उनको अपनी तरफ किया, एक फंदा उल्टा बुना, उनको पीछे किया, अब यहाँ पे इन 7 फंदे जो हमारे पास ये बीच में 7 फंदे हैं, 7 फंदों में से पहले 3 फं हमने 1 इकठे सीधे बुने हैं, इस तरह से, उनको पीछे कि उपर पेटा और यह 3 फंदे दुबारा बुने जाएंगे, और यह हमारे पास होगे 3 फंदे, 1, 2, 3, तीन पीछे बुने, उसके बाद बिना उल्टे हाथ कि स्लाई से उतारे, उनको पीछे किछे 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 और वही 3 फंदे दुबारा बुने, एक फंदा सीधा, अब हमारे पास यह जो अगले 3 फंदे हैं, इन 3 फंदों की हम पुजिशन चेंज करेंगे, यह 3 फंदे इस तरह से पहले हमने सीधे हाथ कि स्लाई पे लेने, उसके बाद इनको वापिस उल्टे हाथ कि स्लाई पे ले पुनेंगे, उनको स्लाई के उपर ले पेटा और यह 3 फंदे दुबारा बुनेंगे, तो दो बार बुने और हमारे पास यहां 3 फंदे आगे, एक, दो और यह 3, एक फंदा उल्टा, उनको पीछे किया, यह 3 फंदे बिल्कुल सिधी तरह से इकठे बुने, उनको स्लाई के और यह तीन फंदे दुबारे इकठे बुने एक फंदा सीधा बुना अब यह तीन फंदे इनकी पुजीशन चेंज की और यह वापिस उल्टे हाथ की स्लाइप लिए दो और यह तीन तीनों फंदे इकठे पीछे की तरफ से उनको स्लाई के ओपर लपेटा और ये तीन फंदे दुबारा इकठे बुने यह होगे मार पास तीन फंदे एक, दो, तीन उनको अपनी तरफ किया एक फंदा उल्टा दोनो एज स्टिक सीधे उल्टी स्लाई बिल्कुल वैसे जिस तरह से हमने पहले उल्टी स्लाई बुनी थी तो इस तरह से ये चार स्लाई दो सीधी तरफ से, दो उल्टी तरफ से दोहराते हुए हम इनका अपना ये पैटर्न है वो पूरा करेंगे इस तरह से हमारा ये डिजाइन बनेगा अब ये चार स्लाई बुनने के बाद, पहली स्लाई हम यहां दोबारा बुनेंगे, पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक, दो, अब यहां दो फंदे, बीच वाले फंदे को हम आगे लेके आए, अब यहां दो फंदे ये तीसरा फंदा ये तीनों फंदे मिला के तीनों को इकठा बुना उनको सलाई के उपर लपेटा और यही तीन फंदे दुबारा बुने दो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा दो फंदे सीधे पीछे वाला फंदा आगे लेके आए तीन फंदे इकठे उनको स्लाइक के अपर रपेटा और यही तीन फंदे दुबारा बुने दो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा और एक स्टिच सीधे तो इसी तरह से यह चार स्लाइक बार बार दोहराते हुए हम अपना डिजाइन पूरा करेंगे